Hello friends, welcome to Mission KVS. As we studied la in last class last class about plant kingdom, हमने प्लांट किंगडम ख़त्म कर लिया। उससे पहले मैंने मोनेरा प्रोटेस्टा पढ़ा दिया, फंगी पढ़ा दिया, फिर अब प्लांटी पढ़ा दिया और अब लास्ट बचा है हमारा एनिमेलिया। एनिमेलिया ख़त्म करने के बाद आपका पूरा living world एक तरीके से एक बाइंडेड चैप्टर ख़त्म हो गया। और ये एनिमेलिया किंगडम ख़त्म होने के बाद 108 पेज जो मैंने कंबाइंड टाइप किए थे वो 108 109 पेज हैं, वो डायरेक्ट एक मान लो एक तरीके से पूरे चैप्टर्स हैं वो आपके पास आ जाएंगे। उस 108 पेज में आपको पिक्चर्स बहुत सारी मिलेंगी और कंटेंट मिलेगा। पहले भी मैं चैप्टर्स करा चुका हूँ, बट इस बार मैंने इसमें बहुत सारी चीज़ों को नया ऐड किया है जो पिछली बार नहीं किया था। Just because I saw the level of KVS, तो मैंने kvs के लेवल के अकॉर्डिंग इसको बढ़ा दिया है। Animal kingdom की चर्चा करेंगे आज हम लोग। Animal kingdom में the way we studied about plant kingdom as it is we have to study about the animal kingdom. Animal kingdom में आप हर तरह के एनिमल्स को देखोगे। देखो हर तरह के एनिमल्स की अपनी अपनी क्वालिटी होती है, हर कोई हर एनिमल के अपने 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 इंडिविजुअल डिफरेंस होता है। हाथी कभी पेड़ पर चढ़ नहीं सकता और बंदर समुद्र में तैर नहीं सकता, और तैरेगा तो डूब जाएगा। तो सबका अपना अपना तरीका है, ठीक है। जो मगरमच्छ है वो पानी और आपका ज़मीन दोनों पे रह सकता है, लेकिन कुछ ऐसे भी जीव होते हैं लाइक स्टारफिश एंड ऑल जो पानी से बाहर नहीं जी सकते। पानी से बाहर आ गया, कुछ ऐसे जीव मछलियाँ बाहर के बाहर आ गई जो मर जाएंगी। तो सबका अपना अपना एटमॉस्फेयर होता है, हैबिटेट होता है, रहने का जगह होता है, तरह तरह के से वो डिफ्रेंशिएट होता है। तो Animal kingdom को हम कैसे पढ़ें, how can we study the animal kingdom, मैं आज ये बताने वाला हूँ। कंटेंट का जो सोर्स है वो मैं बता देता हूँ कहाँ कहाँ से लिया गया है। एनसीईआरटी की इलेवंथ क्लास की बुक, एनसीईआरटी की नाइन्थ क्लास की बुक, बहुत सारे ब्लॉग्स और ये तीन चार चीज़ों से मिक्स करके बनाया आपका ये कंटेंट। तो कंटेंट बिल्कुल शार्प रहेगा। अगर आपको इसके बाद भी कोई समस्या होती है तो comment बॉक्स आपके लिए 24 घंटा खुला हुआ है। Let's start, let's get get started. So animal kingdom में डिफरेंट काइंड ऑफ एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे और इसमें कुछ शॉकिंग थिंग्स भी आपको देखने को मिलेगी जो मे भी आपने पहले कभी पढ़ी ना हो, पढ़ी हो तो बहुत अच्छी बात है। So let's start. तो basis for animal kingdom classification. अब Animal kingdom होता क्या है? सारे एनिमल्स का घर किंगडम। अब एक किंगडम में सिर्फ एक ही तरह के लोग थोड़े ना देखने को मिलेंगे, अलग अलग तरह के लोग देखने को मिलेंगे। तो the way there are different kind of animals in animal kingdom. Okay, so कैसे हम Animal kingdom का क्लासिफिकेशन कर सकते हैं? तो there are some basis. Level of organisation के थ्रू हम Animal kingdom को बांट सकते हैं। सिमेट्री के अनुसार हम एनिमल्स को बांट सकते हैं। डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार हम इसको बांट सकते हैं। और presence of and absence, present और एब्सेंस ऑफ नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड का मतलब होता है मेरु रज्जु।
और रीढ़ की हड्डी का प्रेजेंट होना और एब्सेंट होना, इसके थ्रू भी हम इनको बांट सकते हैं। तो Animal kingdom को पढ़ने के बहुत सारे तरीके, एक बॉडी कैविटी, बॉडी के सिलोमेट, सिलोमेट का प्रेजेंट होना, यानी सिलोमेट मीन्स क्या उन, क्या वो सिलोमेट है या नॉन सिलोमेट है, मीन्स उनके अंदर बॉडी कैविटी मौजूद है या बॉडी कैविटी मौजूद नहीं है, इसके थ्रू भी हम बांट सकते हैं। तो there are number of ways to differentiate the, to classify the animal kingdom. Animal kingdom को क्लासीफाई करने के लिए there are number of ways. First क्या है, level of organisation. Level of organisation मैं पढ़ा चुका हूँ, रीट में पढ़ाया था मैंने level of organisation. Level of organisation आपका सिलेबस में भी था रीट में, लेकिन इसको अब हम लिविंग ऑर्गेनिज्म, living world में पढ़ते हैं। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन मैंने बताया था कि एक जो प्राणी है वो एटम से बनना चालू होता है, फिर मॉलिक्यूल्स बनते हैं, फिर सेल्स बनते हैं, फिर ऑर्गन बनते हैं, सेल्स बनते हैं, फिर टिश्यू बनता है, फिर ऑर्गन बनता है, फिर ऑर्गन सिस्टम बनता है, फिर पूरा एक ऑर्गेनल बन जाता है, एक इंसान बन जाता है पूरा। तो ऐसे ही लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पे बांट कर हम Animal kingdom को पढ़ सकते हैं। सिमेट्री के आधार पर पढ़ सकते हैं। सिमेट्री द्विपार्श्व सममिति, एक पार्श्व सममिति, ए, ए, दो बराबर भागों में बट रहा है, बहुत सारे भागों में बट रहा है, सममिति, सिमेट्री हमने पढ़ा होगा मैथ्स में, उसके अकॉर्डिंग में हम एनिमल्स को बांट देते हैं, पढ़ सकते हैं। Diploblastic and triploblastic, diploblastic and triploblastic का मतलब समझाता हूँ जरा। डिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या होता है कि दो कोशिकाओं से एक उत्तक मिलकर बना हो, उसको डिप्लोब्लास्टिक कहते हैं शुद्ध हिंदी में। एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक तीन कोशिकाओं से मिलकर एक उत्तक बना हो, एक टिश्यू बना हो, with the help of combining three tissues, तो वो हो गया ट्रिप्लोब्लास्टिक। सिंपल, इसको ऐसे समझिए समझिए वरना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है ये डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक। ये सारी क्वालिटीज हैं जो presence and absence of notochord, जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी होती है नहीं होती, उसके अकॉर्डिंग भी बांटा जाता है। तो हम इन सबको ही मिक्स करके पढ़ेंगे Animal kingdom को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब इसको ध्यान से देखना चाहिए। अब हमने देखो, हम व्हिटेकर के फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन को ही फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि एनसीईआरटी बेस है तो हमें उसी को फॉलो करना पड़ेगा। तो हमने मोनेरा पढ़ लिया, प्रोटेस्टा पढ़ लिया, फंगी पढ़ लिया, फंजाई पढ़ लिया, प्लांटी पढ़ लिया, अब हम अब हमारा बचा एनिमेलिया। इस एनिमेलिया को पढ़ने के बाद हमारा living world खत्म हो गया। उसके बाद अगर आप बहुत सारे एग्जाम के पेपर लगा कर देखोगे तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बन जाएंगे। और अगर कुछ नया दिखा तो मेरे को बताओ, let me know, I will clear all the things. Okay, अब जरा बांट देते हैं पूरे Animal kingdom को अपने हिसाब से, ठीक है। हमने याद है आपको पढ़ा होगा पहले ऑर्गेनिज्म कैसे कैसे बटे, तो प्रोकैरियोटी और यूकैरियोटी थे। प्रोकैरियोटी में मोनेरा आ जाता है, इसमें सारे बैक्टीरिया आते हैं। फिर आपका यूकैरियोटी, यूकैरियोटी यूनिसेलुलर यानी एक कोशिकीय और मल्टीसेलुलर बहुकोशिकीय। यूनिसेलुलर में आपका प्रोटेस्टा आ जाता है। फिर अगर हम बात करें मल्टीसेलुलर की तो उसमें आ जाता है विद सेल वॉल और विदाउट सेल वॉल। हमें हमारे अंदर कोशिका भित्ति नहीं होती, पौधों में होती है सेल वॉल, ठीक है। तो सेल पौधों में होती है सेल सेल वॉल, ठीक है। तो विद सेल वॉल इसमें क्या हो गया, प्लांटी और फंगी आ गया। विदाउट सेल वॉल, हमारे में सेल वॉल नहीं होती, सेल मेम्ब्रेन होता है, और वो हो गया एनिमेलिया। अब एनिमेलिया यहाँ से बढ़ जाता है दो भागों में, ध्यान से देखना, गौर करना, इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एनिमेलिया यहाँ पे बढ़ जाता है, जूम कर रहा हूँ इसको थोड़ा, अरे भाग रहा है। एनिमेलिया बढ़ जाता है यहाँ पे दो भागों में, एक होता है नॉन कॉर्डा कॉर्डेटा और एक होता है कॉर्डेटा। कशेरुकी और अकशेरुकी, कशेरुकी और अकशेरुकी।
अकशेरुकी का मतलब होता है इनके इन इन जीवों के जीवन के किसी भी स्तर में रीढ़ की हड्डी, मेरु रज्जु, स्पाइनल कॉर्ड नहीं पाई जाती। किसी भी जीवन के स्तर में कहीं भी कहीं भी इनको रीढ़ की हड्डी देखने को नहीं मिलेगी। वहीं अगर कशेरुकी की बात करें तो ये जो फाइलम है, ये जो संघ है, इसके जो जीव है, इनके जीवन की कहीं ना कहीं अवस्था में, जन्म की अवस्था से लेकर एंडिंग तक की अवस्था तक रीढ़ की हड्डी मौजूद होती है। तो इसके अकॉर्डिंग हमने क्लासिफिकेशन किया है पूरे Animal kingdom का दो भाग में। एक होता है non Chordata, non chordates and chordates, ठीक है, कशेरुकी एंड अकशेरुकी। पहले हम नॉन कॉर्डेट्स पढ़ लेते हैं, ये सारे इनकी सारी क्वालिटी पढ़ेंगे, इनमें से क्वेश्चन आ जाते हैं, अंदर से क्वेश्चन आते हैं। living world इतना बड़ा चैप्टर है कि उसको अगर आप एक बार मेरी वीडियो को देख लो ढंग से तो आपको क्लियर हो जाएगा। उसके बाद अगर आप एनसीईआरटी पढ़ लो तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। मैं एक चीज़ और बता दूं, बुक्स के लिए आप इधर उधर भागोगे, बट मैं खुद मार्केट गया था, मुझे कुछ खास ऐसा सजेशन मिला नहीं बुक का, क्योंकि दो चार पब्लिकेशन थी वो मैंने देखी, बट उसमें उन्होंने कुछ खास किया नहीं है। तो आप कर क्या सकते हो, आप ये कर सकते हो कि आप एनसीईआरटीज़ को उठा सकते हो, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को उठा सकते हो। NCERTs are very helpful in to learn science and SSC और SST you can say EVS, ठीक है। खैर इस पर एक बार और चर्चा कर लेंगे स्ट्रेटजी पे, थोड़ा आगे चलते हैं। अब सारे फाइलम, फाइलम को हिंदी में संघ कहते हैं। ये जितने भी संघ है, Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Nematode, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, ये सारे को हम पढ़ लेंगे, पीसीज वगैरह इन सबको पढ़ेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं, बहुत बड़ा चैप्टर है वैसे भी। संघ पोरीफेरा या फाइलम पोरीफेरा, इसको हम स्पॉन्ज ऑर्गेनिज्म भी कहते हैं। स्पॉन्ज नहीं होता साबुन का स्पॉन्ज, एक स्पॉन्ज बॉब एक कार्टून भी आता था, वो यही पोरीफेरा ऑर्गेनिज्म है। अभी होते क्या है, क्या होते, कैसे होते हैं, इसको समझ लेते हैं। ये इस तरीके से दिखाई देते हैं स्पॉन्ज, इसमें कोई सिमेट्री नहीं होती, कोई सममिति नहीं होती, कोई सिमेट्री नहीं होती, ये आड़े टेढ़े बने होते हैं, ठीक है। और ये मरीन, मरीन एनिमल्स हैं, मरीन मतलब समुद्री जीव है, ठीक है। The word Porifera means organism with hole, organism with hole, छिद्रयुक्त जीवधारी, जिनके शरीर पर छेद हो उनको कहते हैं Porifera, Porifera, okay. They are commonly called sponges, इनको हम स्पंज भी कहते हैं, स्पॉन्जेस भी कहते थे इनको, क्योंकि स्पंज की तरह होता है, स्पंजी होते हैं ये, ठीक है। इनके शरीर पर छोटे छोटे होल्स पाए जाते हैं जिन्हें ऑस्ट्री, ऑस्टिया कहते हैं। इनके शरीर पर जो छोटे छोटे होल दिख रहे हैं, होल, जितने भी छोटे छोटे होल्स हैं इनको हम ऑस्टिया कहते हैं, okay. These animal are covered with a hard outside layer और स्केलेटन। इनका जो कवर होता है, ऊपर का आवरण जो होता है, कवर होता है, वो बहुत कठोर आवरण होता है और बाहरी कंकाल से ढका होता है, ठीक है। These are non motile means अचल, एंड अचल होते हैं, एक, एक जगह फिक्स रहते हैं, कहीं पे जाते नहीं, कहीं पे हिलते नहीं है, वहीं खाना, वहीं सब कुछ करना, वहीं पे रहना। Animals attach to some solid support, एक ठोस आधार से, एक सॉलिड सपोर्ट से चिपके होते हैं। समुद्र का आप कभी दर्शन करो, नेट जियोग्राफी या फिर डिस्कवरी चैनल देखो, अगर समुद्र के नीचे का वीडियो दिखाया जा रहा हो तो ये आपको स्पॉन्जीज या संघ फाइलम पोरीफेरा के जीवधारी जरूर देखने को मिलेंगे। ये एक जगह फिक्स रहते हैं, ठीक है। इस फाइलम के सभी जंतु खारे पानी यानी मरीन में पाए जाते हैं, केवल स्पॉन्जिला ही मीठे पानी में पाया जाता है। इसका एक एक्सेप्शन है, exceptional case are everywhere in all organism. तो आपको मैं बता दूं कि इस फाइलम पॉरीफेरा में सारे जो इसके ऑर्गेनिज्म है वो मरीन में या सी में, समुद्र में पाए जाते हैं, खारे पानी वाले होते हैं, सोर वाटर वाले होते हैं, लेकिन केवल स्पॉन्जिला जो होता है वो फ्रेश वाटर में, ताजे पानी में पाया जाता है, ठीक है। इसलिए स्पॉन्जिला फ्रेश वाटर स्पंज कहलाता है। अगर आपसे पूछ लें फ्रेश वाटर स्पंज किसे कहा जाता है, तो एक उसमें चार ऑप्शन दे देंगे, उस चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन होगा स्पॉन्जिला, तो वो सही आंसर होगा, ठीक है। Sponges have a water transport और कैनाल सिस्टम, मतलब एक नाल प्रणाली है, जलवाहिका प्रणाली है इनके अंदर। यह नाल प्रणाली कैनाल सिस्टम फीडिंग, श्वसन, उत्सर्जन और रिप्रोडक्शन में काम आती है, ठीक है। इनकी जो ये नाल प्रणाली है, कैनाल सिस्टम है, मैं इसको अच्छे से दिखाऊंगा by the picture, I will show all the things, okay. So यहां तक क्लियर हो गया, आगे चलते हैं। अब देखो ये इसका कैनाल सिस्टम है। अब पानी इसके थ्रू अंदर जाता है, इस बीच में रहता है सेंटर में, और फिर सारी उसके अंदर ऑक्सीजन वगैरह पानी से जब मिल जाती है, न्यूट्रिशन वगैरह मिल जाता है इसको, फिर पानी बाहर चले जाता है। ये इसका कैनाल सिस्टम है। अब इसको कहते क्या है, एंट्री पॉइंट को, एग्जिट पॉइंट को, मिड पॉइंट को, सबको कहते क्या है ये भी बता दूं। ये थोड़ा डीप है बट हमें डीप भी पढ़ना चाहिए। As we are going to be a teacher, we will be a would be, we are still a would be teacher, और कभी हम आप टीचर बन जाओ तो आपको ये सारी नॉलेज भी होनी चाहिए, ठीक है। अब ये पानी अंदर कैसे आता है, बाहर कैसे आता है? Water enters, water enters through ये पोर्स, पोर्स के थ्रू अंदर एंटर करता है in the body wall into a central cavity. ये सेंट्रल कैविटी में पोर्स के थ्रू एंट्री करता है वाटर। फिर इसके बाद स्पोंगोकोल, स्पोंगोकोल से होता हुआ where it goes out through the osculum, osculum, osculum से ये बाहर निकल जाता है। बस इसी तरीके का वाटर कैनाल सिस्टम है इसका, स्पॉन्जिला का। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है, स्पेशली पूछा गया, मैंने क्वेश्चन लगाया हुआ है यहाँ पे, canal system is the speciality of which phylum. आपसे पूछ ले कि कैनाल सिस्टम किस फाइलम की स्पेशलिटी है। जो कैनाल सिस्टम है, पानी अंदर जाना, न्यूट्रिशन लेना, फिर बाहर भेज देना, ये सारी किसकी क्वालिटी है? तो इस फाइलम पॉरीफेरा, फाइलम पॉरीफेरा की क्वालिटी है कैनाल सिस्टम। अब इसका रिप्रोडक्शन सुन लो, ये दो तरीके से रिप्रोडक्शन करते हैं भाई। इसका ए, एक, एक रिप्रोडक्शन का तरीका होता है by fragmentation. Fragmentation means asexual reproduction, अलैंगिक जनन करते हैं ये इस तरीके से, इसमें से टूट के निकलते हैं, ऐसे जम जाते हैं और फिर ये बन जाता है, ठीक है। और एक होता है बाय फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स। देखो ये गैमेट्स जा रहे हैं तो ये गैमेट्स इस तरीके से जाते हैं और फिर ये अपने जैसे और बनाते हैं इस तरीके से। तो इसमें सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों तरह का रिप्रोडक्शन होता है, अलैंगिक और लैंगिक दोनों तरह का जनन होता है। अलैंगिक जनन या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, बाय फ्रेगमेंटेशन के थ्रू ये अपने आप को, अपनी संख्या को बढ़ाते हैं, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये by formation of gametes, gametes बनाते हैं उसके द्वारा। ये जूम करके दिखाया गया यहाँ पे, अगर नहीं दिख रहा हो तो और जूम कर दे रहा हूँ आपके लिए।
अरे भग गया, ये देखो गैमेट्स इस तरीके के, और ये फिर इस तरीके से रिप्रोडक्शन करते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल हैं पोरीफेरा फाइलम के, इसको जरूर देख लेना। साइकॉन, यूप्लेक्टेला, ठीक है, Spongilla, Spongilla fresh water sponge कहलाता है, ध्यान रख लेना। एंड बाथ स्पंज, ये आपका सा-, यूस्पंजिया, इसे बाथ स्पंज भी कहते हैं, नहाने धोने में बड़ा काम आता है, ठीक है। फाइलम सिलेंट्रेटा, फाइलम सिलेंट्रेटा या फिर इसको कह देते हैं प्रवाल जंतु, ध्यान रख लेना। अब इसको पढ़ते थोड़ा। इस फाइलम को नीडेरियम, निडेरिया भी कहा जाता है, इसकी स्पेलिंग सी से स्टार्ट होती है ना कि एन से, ध्यान रख लेना, निडेरिया भी कहा जाता है इसको, ठीक है। Some of these species live in the colonies like coral, कुछ कॉलोनीज में रहती है, while other have a solitary, solitary, solitary like sponge hydra. Hydra अकेले रहते हैं, बाकी कुछ इसमें जो ऑर्गेनिज्म है वो कॉलोनीज में निवास करते हैं, ठीक है। इनका शरीर शरीर संगठन स्तर टिश्यू लेवल का होता है, उत्तकीय स्तर का होता है। इनका लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो होता है वो टिश्यू लेवल का होता है, याद रहे। जैसे हम लोग हैं, हमारा level of organisation organ system पूरा ऑर्गेनल से आ, मतलब जीवधारी तक का है, मतलब हम ऑर्गन सिस्टम से लेकर फिर पूरा ऑर्गेनल बना देते हैं। हम कुछ कुछ ऑर्गन से मिलकर हमारा पूरा ऑर्गन बना हुआ है। लेकिन बहुत सारे ऐसे जीव हैं जिनका level of organisation tissue level का होता है या सेल लेवल का होता है। कुछ कुछ ऐसे जीव होते हैं जो सिर्फ कोशिका के द्वारा ही बने होते हैं, बस छोटे से। कुछ ऐसे जीव होते हैं जो कोशिका से मिलाकर उत्तक तक बन जाते हैं। तो ये जीव जो होते हैं इनका जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है ये कहाँ तक बना होता है, टिश्यू लेवल तक। ये मैं पहली वीडियो, इसकी जो सबसे पहली वीडियो है सीरीज की, साइंस की सीरीज की जो पहली वीडियो है वो आप देख लेना, उसमें मैंने बताया हुआ अच्छे से, ठीक है। इसके शरीर पर खास प्रकार की कोशिका पाई जाती है जिसे दंश कोशिका है, निमेटोब्लास्ट ब्लास्ट ब्लास्ट कहते हैं, निमेटोब्लास्ट या दंश कोशिका कहते हैं। इनके शरीर पर जो खास प्रकार की कोशिका पाई जाती है उसको। इन जंतुओं में रक्त नहीं होता, these organism don't have blood, still they do respiration, उसके बावजूद भी ये श्वसन करते हैं, स्ट्रेंज, ओके। इसमें श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र और परिसंचरण तंत्र यानी सर्कुलेटरी सिस्टम कुछ भी नहीं पाया जाता। अगर आपको ऑप्शन दे दे वह कौन सा फाइलम है जिसमें ना तो श्वसन तंत्र रेस्पिरेटरी सिस्टम, ना ही आपका अगर दूसरा उत्सर्जन तंत्र यानी एक्सक्री, एक्सक्रीशन सिस्टम और आपका सर्कुलेटरी सिस्टम, ऐसा कौन सा फाइलम है जिसमें तीन नहीं पाया जाता, तो वो आपका फाइलम होगा सिलेंट्रेटा, ठीक है। इस फाइलम के ज़्यादातर जीव समुद्री होते हैं, लेकिन कुछ मीठे पानी यानी फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, जैसे हाइड्रा में पहले बता चुका हूँ। Most of the organism from this group belongs to marine and some of the are fresh water like hydra, okay. अब जेलीफिश देखो, याद रखना, अगर आपसे कोई पूछ, अगर आप किसी को बताओ, अगर आपसे कोई पूछे तो पहले अगर आपसे कोई पूछता कि जेलीफिश मछली है तो आप कहते हैं हाँ जेलीफिश, क्योंकि उसका नाम फिश है तो वो मछली है, बट ऐसा नहीं है। जेलीफिश एक सिलेंट्रेटा है, याद रख लेना। ये एनीमोन, ये हाइड्रा, ये कुछ एग्जाम्पल, ये फ्रेश वाटर में रहता है हाइड्रा, ध्यान रख लेना।
फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस, या इसको चपटे कृमि भी कहते हैं, फ्लैट वॉर्म्स भी कहते हैं, ये बिल्कुल चपटे होते हैं। अब कैसे होते हैं देखिए जरा। इनका शरीर चपटा, कोमल और देह गुहा भित्ति बॉडी कैविटी रहित होता है। इसमें बॉडी कैविटी नहीं पाई जाती। अब ये बॉडी कैविटी क्या होती है? It is a house of organs, house of cell कह, कह सकते हो, ऑर्गन्स कह सकते हो, जो शरीर में रखने की जगह हो, जिस आ, हमारे ऑर्गन वगैरह जहाँ पे रखे जाए, सेफ पैकेज हो सके उसकी, वही हमारा बॉडी कैविटी कहलाता है। कुछ में ट्रू बॉडी कैविटी होती है, कुछ में नहीं होती, जैसे इसमें बॉडी कैविटी नहीं है, ठीक है। इनका शरीर द्विपार्श्व सममिति, द्विपार्श्व सममिति का मतलब होता है बाइलेटरियल सिमेट्रिकल होता है, मतलब दो बराबर भागों में इसको बांटा जा सकता है। इनके शरीर को कैसे बांटा जा सकता है? ऐसे बांटा जा सकता है। देखो दो बराबर भागों में इस तरीके से बढ़ जाते हैं, इसको हम कहते हैं बाइलेटरियल सिमेट्रिकल। ओके, प्लेनेरिया को छोड़कर इस फाइलम के सभी जीव पैरासाइटिक होते हैं, परजीवी होते हैं, यानी किसी और पर निर्भर करते हैं, और जिस पर ये निर्भर करते हैं उसको बीमार भी कर देते हैं। सिर्फ इसमें प्लेनेरिया होता है जो पैरासाइट नहीं है, पैरासाइटिक नहीं है, किसी और पर निर्भर नहीं है। अदरवाइज इस प्लेटीहेलमिन्थीस के सारे के सारे पैरासाइटिक हैं, किसी और पर निर्भर रहते हैं, ठीक है। पोषी से चिपकने के लिए इन जंतुओं में चूषक के कंटक, सकर और हुक्स होते हैं, ताकि ये जिससे अपना पोषण प्राप्त करते हैं, ठीक है, उस पर ये चिपक सके, ताकि उसके द्वारा ये अपना खाना खींच सके, ठीक है। ये चूषक दिखाऊंगा मैं अभी। इनका शरीर त्रिकोरक यानी ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, यानी इनका उत्तक विभेदन तीन कोशिका स्तर पर हुआ है। Their tissue differentiation has taken place from three cellular level. तीन कोशिका से मिलकर एक इनका उत्तक बनता है, इसलिए इसको ट्रिप्लोब्लास्टिक कहते हैं। सिंपल है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी समझा सकता हूं, लेकिन नहीं समझाना, इसको सिंपल इस तरीके से समझो। ओके, इसमें सीढ़ीनुमा तंत्रिका तंत्र पाया जाता है, लैडर टाइप नर्वस सिस्टम पाया जाता है इसमें, यानी इसमें नर्वस सिस्टम की प्रेजेंस होती है, ध्यान रख लेना, ठीक है। एक्सक्रीशन यानी एक्सकर्शन यानी उत्सर्जन के लिए खास प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है, जिसे फ्लेम कोशिका या सोलेनोसाइटस कह, कहा जाता है, ठीक है, सिंपल। अब देखो सीढ़ीनुमा इनका हो गया इस तरीके से, चूषक ये रहा सकर, ये किसी जिससे खाना प्राप्त करते हैं, क्योंकि पैरासाइटिक होते हैं तो किसी और पर निर्भर होते हैं, वहां पे चूषक से खाना खींच लेते हैं, ठीक है। इन्हें हम फ्लैटवर्म कहते हैं, चपटे जंतु कहते हैं। अब आ गया एस्केहेलमिन्थीज या नेमेथी नेमेथिलमिन्थीज, ठीक है, वैसे इसको हम एस्केहेलमिन्थीज भी पढ़ते हैं, ठीक है। अब इसको हम कहते हैं राउंड वॉर्म्स, ठीक है, इन्हें राउंड वॉर्म्स यानी गोल कृमि कहा जाता है, ठीक है, राउंड वॉर्म्स होते हैं, ठीक है। इनका शरीर द्विपार्श्व सममिति यानी बायलेटरल सिमेट्रिकल होता है, यानी इनको दो बराबर भागों में बांटा जा सकता है, ठीक है। इनका शरीर त्रिकोरक ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, यानी इनका उत्तर उत्तक विभेदन तीन कोशिका स्तर पर होता है, that means तीन कोशिकाओं से मिलकर इनका एक उत्तक बनता है, एक टिश्यू बनता है। ओके, जो जीव स्वतंत्र जीवी और परजीवी दोनों तरह के, ये जीव स्वतंत्र जीवी यानी ये फ्री लिविंग और पैरासाइटिक बोथ होते हैं, फ्री लिविंग और पैरासाइटिक बोथ होते हैं। इनका कैरेक्टरिस्टिक है कि ये these are free free living as well as parasitic. Okay, इसके बाद इनकी देह गुहा जो बॉडी कैविटी इनकी होती है को कूट सिलोम, कूट सिलोम यानी फॉल्स सिलोम कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। पूछ सकता है किस फाइलम की बॉडी कैविटी को फॉल्स सिलोम कहा जाता है, तो किसको कहा जाता है? एस्केहेलमिन्थीस की फाइलम को, ठीक है। These are very familiar as parasitic worms causing disease. ये रोग पैदा करने वाले परजीवी कृमियों के रूप में बहुत परिचित है, यानी आपके ह्यूमन बॉडी में भी ये रोग वगैरह पैदा कर सकते हैं, जीव जंतुओं में रोग वगैरह पैदा कर सकते हैं। आपको एक चीज़ बताऊं, जो पैरासाइटिक होते हैं यानी किसी और पर निर्भर रहते हैं, वो जब वहाँ से अपना खाना लेते हैं तो पक्का उस व्यक्ति को बीमार जरूर करते हैं, ठीक है। ये ये चीज़ ध्यान रख लेना। इस तरह ये कुछ एग्जाम्पल है, वुचेरिया और एसके एस्केरिस, ठीक है, ये कुछ एग्जाम्पल है, राउंड वर्म्स है, ठीक है। संघ Annelida, phylum Annelida. The animal of this phylum are aquatic और terrestrial, free living and some time parasitic. तो ये एक्वेटिक भी होते हैं, टेरेस्ट्रियल मतलब जमीन पे भी घूम सकते हैं, सम टाइम ये फ्री लिविंग हो जाते हैं और some time they are parasitic. Okay, Annelida word Lamarck ने दिया था। ये बड़ा सा क्वेश्चन है, मैंने डाल दिया। देखो अगर आप गलती से नीट की परीक्षा वगैरह दे रहे हो तो आपको भी ये वीडियो फ़ायदा देगी। देखो ये वीडियो किस किस को फ़ायदा देने वाली है, नाइन्थ क्लास को, इलेवंथ क्लास को, those who are preparing for KVS, those who are preparing for any competitive exam, plus those who are preparing for D triple S B, this video is helpful for everybody, ठीक है। मंदिर की तरह है वीडियो, आओ प्रसाद लेके जाओ, is it like that. Okay, Annelida जंतु द्विपार्श्व सममिति और त्रिकोरक त्रिकोरिक होते हैं, यानी these are bilateral symmetrical and triploblastic. Bilateral symmetrical मतलब इनको दो बराबर भागों में बांट कर देखा जा सकता है, और इसके साथ साथ ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, यानी जो इनका टिश्यू टिश्यू का ऑर्गेनाइजेशन है वो तीन सेल से मिलकर बनता है, थ्री सेलुलर लेवल के मिक्सचर से इनका एक टिश्यू बनता है, ध्यान रखना। They are coelomate, यानी इनमें ट्रू बॉडी कैविटी पाई जाती है। This allows true organ to be pack true organ to be packaged in the body structure. इनमें वास्तविक देहगुहा पाई जाती है जो मतलब शरीर के अंदर सामान को रख सके, ऑर्गन्स वगैरह, ऑर्गन्स ऑर्गन्स वगैरह या टिश्यूज वगैरह को स्टोर हो सके, वही बॉडी कैविटी कहलाती है। तो इनमें ट्रू बॉडी कैविटी पाई जाती है। अगर आपसे पूछ ले ट्रू बॉडी कैविटी किस में पाई जाती है, कौन से उसमें, तो ये एनिलिडा में पाई जाती है, बहुत जगह पाई जाती है, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म में भी पाई जाती है, ठीक है। इन जीवों में पाचन यानी डाइजेशन, उत्सर्जन, तंत्रिका तंत्र पाए जाते हैं। These organism have digestive, excretory and nervous system, ध्यान रख लेना। इनके शरीर में रिंग लाइक सेगमेंट होते हैं, रिंग की तरह छल्ले होते हैं इनके शरीर में, round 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 round, ठीक है, कुछ इस तरीके से। देखो राउंड राउंड है, इसके अंदर भी राउंड राउंड है, ठीक है। अर्थवॉर्म आपका कैचुआ हो गया, लीच यानी आपका जोक हो गया, इसी में आता है।
एनिलिडा में ही आता है। पूछ सकता है कि जो अर्थवॉर्म होता है वो किस फाइलम से बिलोंग करता है, तो एनिलिडा से बिलोंग करता है। इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा डीप भी नहीं, बट इसी तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखने ला। अब इसके बाद आता है संघ ऑर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा कह लो या ऑर्थ्रोपोडा कह लो, फाइलम ऑर्थ्रोपोडा Animal kingdom का सबसे बड़ा फाइलम यही है। प्लांट किंगडम का सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है, comment बॉक्स में comment करके बताओ, ये आपको पता होना चाहिए। और Animal kingdom का सबसे बड़ा फाइलम ऑर्थ्रोपोडा है, ठीक है। अब इसको ढंग से पढ़ते हैं जरा एक बार, ठीक है। The word arthropoda means joint legs, जुड़े हुए पैर को ऑर्थ्रोपोडा कह देते हैं, ठीक है। इस यह जंतु जगत का सबसे बड़ा फाइलम है, सबसे बड़ा संघ है, ठीक है। इसमें द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है और शरीर खंडयुक्त होता है। These animals are bilateral, symmetrical and segmented, मतलब खंडयुक्त होता है, तोड़ के देखा जा सकता है, अलग अलग होता है, डिफरेंट होता है, जैसे हाथ अलग, पैर अलग, धड़ अलग, इस तरीके से जैसे हमारा है वैसे इनका है, ठीक है। इसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, अतः रक्त वाहिकाओं में नहीं बहता। जैसे हमारा खून हमारी नसों में, नस नस में बहता है, इनका खून इसकी नस नस में नहीं बहता, फ्लो नहीं होता। इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम है वो ओपन है, हमारा क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, ध्यान रहे। Their bodies divisible into divisible, divisible means विभाजित है तीन भागों में, हेड यानी सिर, थ्रोक्स यानी वक्ष यानी छाती, एब्डोमेन यानी उदर, ठीक है, याद रखना। इनकी देहगुहा बॉडी कैविटी हीमोसील कहलाती है। पूछ सकता है कौन सा ऐसा फाइलम है जिसकी बॉडी कैविटी हीमोसील कहलाती है, तो वो आपका ऑर्थ्रोपोडा है। इन जीवों में श्वसन क्रिया शारीरिक सतह गिल श्वसन नली द्वारा होती है। Respiration in these organism take place through the bodily surface, gills and respiratory tube. इन सब के द्वारा ही श्वसन करते हैं, क्योंकि इनमें से कुछ ऑर्थ्रोपोडा कुछ ऐसे होते हैं जो पानी में भी रहते हैं, तो कहीं ना कहीं उनको सांस गिल्स के थ्रू ही लेनी पड़ती है, ठीक है। अब कुछ एग्जाम्पल हो गया, जैसे झींगा मछली हो गया, आप सबने खाई है, फिर आपका स्पाइडर हो गया, फिर आपका बिच्छू हो गया, इनकी साइंटिफिक नेम भी है, ध्यान रख लेना, ये पूछ लेते हैं पेपर में कभी कभी, ठीक है। एक नोट याद रख लेना, मकड़ी कीट वर्ग में इंसेक्ट, और पता है ऑर्थ्रोपोडा में सारे इंसेक्ट आते हैं, ऑलमोस्ट इंसेक्ट आते हैं, लेकिन इंसेक्ट की एक क्वालिटी होती है कि उनके छह pair of, three pair of leg होनी चाहिए, मतलब छह टांगे होनी चाहिए उनकी। बट जो मकड़ी है वो छह टांगे नहीं है उसकी, तो उसको हम कीड़ा नहीं मांगेंगे। कभी भी मकड़ी एक इंसेक्ट नहीं है, ध्यान रख लेना, मकड़ी इंसेक्ट में नहीं आता, because जो इंसेक्ट्स होते हैं उनके छह पैर होते हैं, ना कि आठ, ध्यान रख लेना। इसके अलावा कॉकरोच जिनसे लड़कियां बहुत डरती हैं, मक्खी, ठीक है, हाउस फ्लाई इनको कह सकते हैं, और ये बटरफ्लाई इसका नाम इसलिए लिखा नहीं मैंने, और शतपाद या इसको आप कान खजूरा भी कहते हो, जो कहते हो कि कान में कुछ जगह बहरा कर देगा, ठीक है। तो ये कुछ क्या हो गए, ऑर्थ्रोपोडा हो गए। अब आगे चलते हैं, संघ मोलास्का, ये Animal kingdom का दूसरे, दूसरा सबसे बड़ा फाइलम है। सबसे पहला बड़ा सबसे बड़ा फाइलम कौन सा था, ऑर्थ्रोपोडा। अब दूसरा मोलास्का। मोलास्का में आपका ये, आपका ऑक्टोपस आता है, ठीक है। इस फाइलम का नाम जॉस्टन ने 1650 में दिया, ध्यान रख लेना, ये छोटी छोटी चीजें तो आपको पता होनी चाहिए। They are essentially aquatic, mostly marine, few fresh water and some terrestrial. ये घाट घाट का पानी पीते हैं, मतलब कुछ इसमें से जलीय होते हैं, समुद्री होते हैं, कुछ फ्रेश वाटर में रहते हैं और कुछ ज़मीन पर भी आ जाते हैं मौज करने, ठीक है। आपने कभी कभी ऑक्टोपस को ज़मीन पर देखा होगा बीच के। यह Animal kingdom का दूसरा सबसे बड़ा फाइलम है, ठीक है। Their body is covered with a shell made up of calcium carbonate. Calcium carbonate से बनी एक शेल होती है, उससे कवर्ड होती है इनकी बॉडी। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कौन सा फाइलम के जीव है जिनकी बॉडी कैल्शियम कार्बोनेट के कवच से, शेल से बनी ढकी होती है, तो वो मोलास्का है, ठीक है। इसके बाद हीमोसायनिन की वजह से इनका खून का रंग या तो रंगीन होता है, या तो हरा होता है, या नीला होता है। इनके अंदर एक हीमोसायनिन पाया जाता है, या तो उसके चक्कर में इनका खून बिल्कुल रंगीन होगा, कोई कलर ही नहीं होगा, पानी की तरह होगा बिल्कुल, या तो हरा होगा या तो नीला होगा। ऑक्टोपस का भी खून I guess हरा या नीला इनमें से एक होता है, ठीक है। In these organism respiration occurs through the gills और लंग्स। अब इनमें जो श्वसन होता है वो या तो फेफड़ों से होता है या गलफोड़ों से होता है, फेफड़ों से होता है, ध्यान रख लेना। They have a open circulatory system and kidney like organ organ for excretion. मतलब इनमें किडनी टाइप की चीज़ होती है जो उत्सर्जन के लिए काम आती है, और ये इनका ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम ओपन होता है। हमारा क्लोज्ड है क्योंकि हमारे अंदर नसें बहती हैं, नसों में खून बहता है, ध्यान रख लेना। ये इसके कुछ एग्जाम्पल हो गया, जैसे स्नेल हो गया, पाइला हो गया, और आपका ऑक्टोपस हो गया, ठीक है, डेविल फिश कह देते हैं इसको, काइट काइटॉन हो गया, यूने यूनियो हो गया, ठीक है। एक मिनट, तो अब अपना नेक्स्ट जो फाइलम है वो है संघ इकाइनोडोर्मेटा। इकाइनोडोर्मेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट फाइलम है, इसको भी ध्यान से समझना। पहले इस वर्ड का मतलब समझ लेते हैं कि इस वर्ड का मतलब क्या होता है। इन ग्रीक इका इकाइनोस मीन्स हेजहॉग, यानी स्पाइनी मैमल। स्पाइनी मतलब कांटे, जो कांटेदार स्तनपायी होते हैं। And derma means skin, thus these are spiny skinned organism, मतलब कांटेदार त्वचा वाले जीव होते हैं, इनके शरीर पे कांटेदार टाइप का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। इस, इसी को हम इकाइनोडर्मेटा कहते हैं। These are free living money marine animal, ये मुक्त जीवी समुद्र जंतु होते हैं, यानी खुला घूमते चौड़े में, कहीं एक जगह फिक्स नहीं होते हैं। The way Spongillas are, Spongilla जिस तरीके से फिक्स होते हैं उस तरीके से ये फिक्स नहीं होते, ठीक है। They are triploblastic and have a coelomic cavity, इनमें देह गुहा पाई जाती है, यानी बॉडी कैविटी पाई जाती है, और ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। अब ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब आपको पता है कि तीन कोशिका से मिलकर एक उत्तक बनना, three level of cellular organisation होता है इनका, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। They also have a peculiar water driven tube system that they use for moving around. अब इनमें एक जन जल संवहन नाल तंत्र पाया जाता है जो इनको चलने में सहायक, मोशन में इनकी बहुत हेल्प करता है, ठीक है।
इनमें कैल्शियम कार्बोनेट का कंकाल और कांटे पाए जाते हैं। इनके जो कांटे होते हैं शरीर पे वो कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। Okay, digestive system is completed, मतलब complete and excretory system is absent. इनमें उत्सर्जन तंत्र नहीं पाया जाता, लेकिन इनका डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होता है। ओके, ये इस तरीके से इनके कुछ एग्जाम्पल हो गए, एंकेडॉन या पंखतार या इकाइनॉस, समुद्री ऑर्चिन, ठीक है, स्टार स्टारफिश। अब कुछ लोग कहेंगे स्टारफिश तो मछली हुई, ये मछली नहीं होती, ठीक है, ये मछली नहीं होती, इकाइनोडर्मेटा है, ये इकाइनोडर्मेटा है। याद रहे ज़्यादातर फाइलम में जिसके ज़्यादातर ऑर्गेनिज्म जिनके पीछे फिश लगा है, असल में वो मछली है ही नहीं, ठीक है, असल में वो मछली है ही नहीं। जैसे जेली फिश वो मछली नहीं है, स्टार फिश वो मछली नहीं है, ठीक है, डॉग फिश, ठीक है, वो मछली है। खैर अब देखो जितने अभी अभी तक हमने पीछे पड़े थे वो सारे विदाउट बैकबोन्स थे, इन इनमें से किसी के भी अंदर हड्डी का मैंने जिक्र नहीं किया, रीढ़ की हड्डी का। अब जो हम पढ़ने वाले हैं हम कॉर्डेट्स पढ़ने वाले हैं। अब कॉर्डेट्स में वो आएंगे जिनके रीढ़ की हड्डी मौजूद होती है, इस पे बड़ा ध्यान से ध्यान देना। अब देखो ये होते हैं कॉर्डेट्स, इनका जीवन के किसी ना किसी, वर्टिब्रेट्स कह दो, कॉर्डेट्स कह दो, इनके जीवन के किसी ना किसी स्तर में या पूरे जीवन के स्टार्टिंग से लेकर एंड तक रीढ़ की हड्डी मौजूद होती ही है। तो इसीलिए दो तरीके से मैंने बांट के पढ़ाया है। अब इनका एक्सरे देख लो जरा, देखो इन सब में हड्डियां पाई जाएगी, इन सब में, चाहे वो पिसीज हो, एव्स हो, मैमलिया हो, एम्फीबिया हो या रेप्टिलिया हो, सब में रीढ़ की हड्डियां पाई जाती है, ठीक है। अब इसको जरा ढंग से पढ़ लें और इस चैप्टर को फिनिश करें। आपका living world पूरा का पूरा पेल दिया गया है, खत्म हो गया है। किसी तरह का कोई डाउट दिक्कत हो तो पूछना, ठीक है। पहले इसको थोड़ा सा निपटा दो। अब पहले हम ये भी पांच भागों में बटा है, अब उसमें से पहला पढ़ लेते हैं मत्स्य वर्ग, क्लास क्लास स्पीसीज। देखो मछलियाँ भी दो तरह के, ये देखो मछलियाँ हैं, आप जानते हो शार्क हो गया, नॉर्मल फिश हो गई, लोग मछलियाँ बहुत खाते हैं, माछ भात बहुत खाते हैं, इनके बारे में पता होना भी बहुत ज़रूरी है, क्वेश्चन काफ़ी बन जाते हैं इनसे, ठीक है। इनकी त्वचा यानी स्किन शल्क से कवर होती है, इसकी वजह से मछलियाँ शाइन करती हैं। आपने देखा होगा मछलियाँ बहुत ज़्यादा शाइन करती हैं, स्लिपरी भी होती हैं, उसका रीज़न शल्क होता है, ठीक है। कुछ फिश का एंडोस्केलेटन यानी अंथा जो कंकाल होता है, एंडोस्केलेटन होता है, वो कॉर्टिलेजन कॉर्टिलेजेंस का बना होता है, मींस उपास्थि या नरम हड्डी का होता है। जैसे कि शार्क, शार्क में कभी भी पूरी हड्डियां नहीं पाई जाती, प्रॉपर इसमें हड्डी मौजूद ही नहीं है, इसमें उपास्थि मौजूद है, उपास्थि मौजूद है। बल्कि और कुछ मछलियां ऐसी होती है जिनमें पूरा एंडोस्केलेटन बोनी होता है, हड्डीदार होता है। तो मछलियां भी दो तरीके की होती है, एक पूर्ण हड्डी वाली और एक उपास्थि वाली, जिनमें अस्थियां पाई जाती है, प्रॉपर हड्डियां नहीं पाई जाती। शार्क ऐसा ही है, ठीक है। They use gills for respiration, सांस लेने के लिए गिल का यूज करते हैं, ठीक है। मछलियां अपनी मांसल पूंछ का प्रयोग, इनकी जो पूंछ होती है ये मांसल पूंछ कहलाती है, देखो इसके थ्रू ये तेज तैरती हैं फटाफट, ऐसे टेढ़ा मेढ़ा टेढ़ा मेढ़ा करके हिला के, ठीक है। मछलियां अपनी मांसल पूंछ का पूंछ का प्रयोग करती है और धार रेखी होती है, धार रेखी मतलब इन पे लाइनिंग बनी होती है, ठीक है।
They are cold blooded and their heart have only two chambers. ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं। अब कोल्ड एंड हॉट ब्लड का मतलब क्या होता है? कोल्ड ब्लड का मतलब होता है अगर मौसम ठंडा आप ठंडे, मौसम गर्म तो आप गर्म। लेकिन वार्म ब्लडेड का मतलब ऐसा नहीं होता कि मौसम ठंडा तो आप बिल्कुल ठंडे हो गए, नहीं, हम थोड़ा वार्म रहते हैं शरीर से, हमारा खून गर्म रहता है अंदर से, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और इनके हार्ट में दो चेम्बर होते हैं, एक वेंट्रिकल और एक एट्रियम, ठीक है। ये रहा इनका दिल दिखा दूँ, एट्रियम और वेंट्रिकल, अलिंद और निलय, ठीक है। चलिए फिश खत्म, नेक्स्ट देखिए, ये कुछ एग्जाम्पल है, मेडोरिन फिश, ठीक है, एंगलर फिश, लॉयन फिश, कुछ फिशेज हैं, इनके नाम आप याद रख लीजिए, इनके स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल्स हैं, आपको एग्जाम्पल्स तो पता ही होने चाहिए, पूछ लेते हैं डायरेक्ट। और even yes Uptet is also coming, so उसके लिए भी ये ऑल्सो कमिंग क्या कल ही है I guess Uptet, तो कल ही है यूपीटेट, यूपीटेट तो कल है, कोई दिक्कत नहीं है, बट आने वाले समय में Superset भी आने वाला है। हर जगह एग्जाम्स में ये living world topic छपा ही होता है, तो एक बार पढ़ लोगे तो ये मान लो कि आप काफ़ी सारे एग्जाम्स के लिए पढ़ लोगे, ठीक है। ये कुछ एग्जाम्पल है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बाकी मैं भेजूंगा ही। अब देखो इसका नाम है दरियाई घोड़ा, मेल हिप्पो कैंपस। अब ये सी हॉर्स कह लो, अब ये इसका नाम सी हॉर्स है लेकिन असल में एक मछली है और एक स्टार फिश है, वो मछली होकर भी नहीं मछली है, ठीक है। अब क्लास एम्फीबिया, वर्ग जल स्थलचर। एम्फीबियंस का मतलब क्या होता है? जो जल और थल जो दोनों में रह सकते हैं। अब ये जो इसका नाम, ये जो क्लास एम्फीबिया है, इनको हम जल स्थलचर कहते हैं, यानी जल में भी रह सकते हैं और स्थल में भी विचरण कर सकते हैं, ठीक है। Amphibians need both water and land to survive, इनको दोनों ही चीज़ जरूरी होती है सर्वाइवल के लिए। देखो ये वाटर से बाहर भी आते हैं, लेकिन पानी इनके लिए क्यों ज़रूरी होता है? अंडे देने के लिए, क्योंकि मुर्गी का अंडा आपने देखा होगा ठोस कवर से कवर्ड होता है, जिसको हम फोड़ते हैं, लेकिन इनका जो अंडा होता है वो लिक्विड होता है, वो ज़्यादा कवर नहीं होता ठोस। जैसे मुर्गी का अंडा और इसका अंडे में बहुत फ़र्क होता है, इनका अंडा कवर नहीं होता बट मुर्गी का अंडा कवर होता है। तो ये पानी में इनको अंडा देना पड़ता है ताकि ये डिहाइड्रेशन से बचा सके अपने अंडे को, ठीक है। Amphibians lay their egg in water to avoid dehydration, निर्जलीकरण से अपने अंडे को बचाने के लिए पानी में देते हैं अंडे। एम्फीबियंस आर कोल्ड ब्लडेड, ये असमतापी होते हैं, ठीक है। इनकी त्वचा पर शल्क, बाल, पंख, फेदर नहीं होते, that's why the skin of amphibians are so smooth, बहुत स्मूथ और मॉइस्ट होती है, चिपचिपी होती है। मेंढक बहुत चिपचिपा होता है, अगर आपने पकड़ा हो, गांव वाले बालक तो पकड़ लेते एक बार में, ठीक है। Their heart is three chambered, two atrium and one ventricle, दो अलिंद और एक निलय होता है इनके दिल में, ठीक है। इनमें श्वसन त्वचा और फेफड़े दोनों से होता है, ये गिल्स और लंग्स और स्किन सबसे करते हैं। देखो जब ये अंडा देता है, जिनको लार्वा होता है, वो गिल्स के थ्रू या स्किन के थ्रू श्वसन करता है, लेकिन जब ये बाहर आता है पानी के तो लंग्स के थ्रू होते हैं। जीवन की स्टार्टिंग की अवस्था में इनके पास पूंछ होती है, तो हम इनको रेप्टिलिया कह कह सकते हैं, लेकिन होते नहीं है। बट जब ये बड़े हो जाते हैं, विकसित हो जाते हैं, तो इनकी पूंछ हट जाती है, ठीक है। इनके लार्वे यानी टेडपोल लार्वा जो होता है वो श्वसन के लिए गिल्स का यूज करता है, ध्यान रख लेना।
ये इनका दिल होता है, right atrium, left atrium and ventricle. तो तीन कक्षीय इनका हृदय होता है। ये पूछ सकता है कि एम्फीबियन का कितने कक्षीय दिल होता है, तो तीन कक्षीय होता है, ठीक है। मत्स्य वर्ग का दो कक्षीय है, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट, अब नेक्स्ट ये इसके कुछ एग्जाम्पल है जो आप याद रख सकते हो, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, निकाल के लाए नेट से स्पेशली, ठीक है। अब आता है अगला क्लास रेप्टिलिया, वर्ग सरीसृप। सबसे बदनाम अगर कोई फाइलम है, कोई Animal kingdom का कोई वर्ग है तो यही है। इसके ऊपर बहुत मुहावरे बड़े हैं। गिरगिट की तरह रंग बदलना, घड़ियाली आंसू, सांप पाल रहा था मैं, आस्तीन का सांप, ये सारे ही डायलॉग इन्हीं रेप्टिलिया वर्ग पे बने हुए हैं, ठीक है। तो सबसे बदनाम अगर कोई फाइलम है तो यही है, सारे उल्टे मुहावरे इसी फाइलम पे बने हुए हैं, ठीक है। रेप्टिलिया का मतलब होता है रेंग, रेंगने वाले वर्ग, लेकिन इसमें फिर मगरमच्छ कैसे आ गया, उसके तो पैर होते हैं। देखो one by one tick tock tick tock tick tock करके जो चलते हैं ना ये, वो भी रेंगना ही कहलाता है। जैसे डायनासोर चलते थे, एक पैर आगे एक पैर पीछे, एक पैर आगे एक पैर पीछे, वो उसको भी रेंगना ही कहेंगे हम लोग, ठीक है। Not walking, it is crawling, रेंगना, ठीक है। They are known as reptiles because they move by crawling. Crawl करते हैं, रेंगते हैं, इस वजह से इनको सरीसृप कह देते हैं। ये असमतापी जंतु होते हैं, यानी कोल्ड ब्लडेड होते हैं। इनकी शरीर शल्क से ढका होता है, शल्क से कवर होता है, ठीक है। दे ब्रीथ थ्रू लंग्स, ये इनका जो सांस होता है वो फेफड़ों के द्वारा होता है, ध्यान रख लेना। While most of them are three chambered heart, ज़्यादातर इसमें जो होते हैं वो थ्री चेम्बर्ड हार्ट वाले होते हैं, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है। क्रोकोडाइल जो एक रेप्टिलिया है उसका चार चेम्बर्ड हार्ट होता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, क्रोकोडाइल का कितना चेम्बर्ड हार्ट होता है, बट बंदे बोलते हैं कि यार जो रेप्टिलिया है उसमें तो थ्री चेम्बर्ड हार्ट होता है, फिर लोग थ्री चेम्बर को टिक कर देते हैं, बट असल में जो इसका हार्ट का स्ट्रक्चर होता है वो फोर चेम्बर्ड होता है। They lay eggs and tough, ये एग कर, ये अंडे देते हैं एक कवरिंग, टफ कवरिंग, जो एक ठो, ठोस कवच के, के द्वारा एक अंडा देते हैं। एक अंडा जो इनका होता है ठोस कवच से ढका हुआ होता है, बट एम्फीबियन होता है उनका ढका नहीं होता, ठीक है। सबसे बड़ा जो रेप्टाइल था वो डायनासोर था, पर वो अब खत्म हो गया। एक तारा गिरा, एक मीटियोर गिरा और डायनासोर का ऐसी तैसी हो गई। लेकिन अब कौन है सबसे बड़ा रेप्टाइल, ये बता दूं। कमोडो ड्रैगन को बहुत लोग सबसे बड़ा रेप्टाइल कहते हैं, लेकिन मैंने बहुत जगह पढ़ा है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो है वो सबसे बड़ा रेप्टिलिया है। बट अगर आपको कोई ऑथेंटिक सोर्स मिलता है तो आप मेरे को ज़रूर बताइए, मैं आपको फिर बता दूंगा कि कौन सा ठीक है। बट मेरे लिए मैंने जितना पढ़ा है उसके according salt water crocodile is the biggest reptile of this phylum. Okay, they lay eggs with tough coverings and do not need to lay their eggs in water like uh, unlike uh, amphibians. Amphibians की तरह इन्हें पानी में अंडे देने की जरूरत नहीं होती क्योंकि इनकी अंडे अंडे के ऊपर छिलके होते हैं, टफ कवरिंग होती है, ठीक है। ये है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। इसके अलावा ये सारे जितने भी हैं, ठीक है, ये क्या है, कछुआ समुद्र में भी रहता है लेकिन ये रेप्टिलिया है, रेंगता है कछुआ भी, ठीक है, ध्यान रख लेना। ये ये सारे एग्जाम्पल्स है, इसको याद रख सकते हो आप। ये है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, बहुत बड़ा होता है ये।
क्लास एव्स, पक्षी वर्ग, दे आर वार्म ब्लडेड। अभी तक हमने पढ़ा था रेप्टिलिया, पीसीज और एम्फीबियन, ये थे सारे के सारे कोल्ड ब्लडेड। अब पक्षी वर्ग जो है वो हमारी तरह ही वार्म ब्लडेड है, ठीक है। और इनका जो हार्ट होता है वो फोर चेम्बर्ड होता है। The bones are light weighted, longer and hollow to assist in flight. उड़ने में सहायता करने के लिए इनकी हड्डियां बहुत कमज़ोर होती है, मतलब कमज़ोर हल्की बहुत होती है, इसी वजह से उड़ पाते हैं। इनकी हड्डियां बहुत हल्की होती है, फिर पंख भी होते हैं, वो उड़ जाते हैं, ठीक है। दे ब्रीथ थ्रू लंग्स, ये फेफड़ों के द्वारा श्वसन करते हैं, ठीक है। इनके पंख का असली काम ऊष्मा यानी हीट देना है। असल में पक्षियों का जो पंख है उसका असली काम तो ऊष्मा देना है, ये तो उड़ जाते हैं उससे, ये अलग बात है, बट उसका असली काम ऊष्मा देना है, ठीक है। सबसे बड़ा पक्षी आपको पता है ऑस्ट्रिच है और सबसे छोटा हमिंग बर्ड है। ये रहा ऑस्ट्रिच और ये रहा हमिंग बर्ड, ओके। क्लास मैमलिया सबसे इंपॉर्टेंट क्लास, इसको ध्यान से देखना भैया, कान खोल के सब जगह खोल के इसको जरा देख लेना बढ़िया तरीके से, ठीक है। इस वर्ग के सभी जीव अधिक विकसित डेवलप्ड होते हैं और वार्म ब्लडेड होते हैं। अब ये अप, अपनी बात हो रही है अपन लोगों की, ठीक है। दे हैव मैमरी ग्लैंड, दूध ग्रंथि for the production of milk to nourish the young ones. याद रहे हम लोग मैमल्स क्यों कहलाते हैं, क्योंकि हम लोग सारे स्तनधारी है, चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष हो, हम सबके पास स्तन मौजूद है, वी ऑल आर हैविंग स्तन, ठीक है। बट मेन थिंग है कि महिलाएं, महिलाओं के पास एक ग्लैंड होती है, मेमरी ग्लैंड, जिसकी वजह से ये दूध दे पाती हैं। अगर किसी पुरुष के अंदर मेमरी ग्लैंड आ जाए तो उसके भी स्तन से दूध निकलना शुरू हो जाएगा। बट होता यह है कि महिलाओं को ये शक्ति प्रदान की गई है कि उनके अंदर ही मेमरी ग्लैंड होता है, इसीलिए उनके पास ही अधिकार होता है अपने बच्चों को दूध पिलाने का। पुरुष के पास ये अधिकार नहीं होता, बट पुरुष के पास स्तन होते हैं, वो भी स्तनपायी होता है। इस बात को लेकर हंसी आ रही होगी, लेकिन ये बात सच है, ठीक है, क्योंकि हमारे पास स्तन होते हैं इस वजह से हम लोग स्तनपायी कहलाते हैं। बस हमारे पास मेमरी ग्लैंड नहीं होता, इस वजह से हम लोग दूध नहीं दे पाते पुरुष, लेकिन महिलाएं, महिलाओं के पास मेमरी ग्लैंड होता है, इस वजह से वो दूध दे पाती हैं, ठीक है। Most of the mammal have external ear, ज़्यादातर जितने मैमल्स होते हैं उनके बाहर की तरफ कान निकले होते हैं, ठीक है, एक्सेप्ट कुछ कुछ जैसे वेल वगैरह हो गए, इन सबके कान बाहर की तरफ नहीं निकले होते, बाकी इसके अलावा सबके कान बाहर की तरफ होते हैं, ठीक है। In mammals the development of the embryo takes place in the mother's womb. Mothers के वोम में, गर्भ में जो भ्रूण होता है वो विकसित होता है, यानी पेट में बच्चा गर्भ में होता है, ठीक है। कुछ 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 मैमल ऐसे होते हैं जो पूरे पूरे बच्चे को जन्म देते हैं, नौ महीने लगा के, कुछ महीने लगा के, चौदह महीने, नौ महीने, व्हाटएवर, अलग अलग जानवर भी होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो अविकसित बच्चों को जन्म देते हैं, जैसे कैंगरू या कंगारू। कुछ ऐसे होते हैं जो अंडे देते हैं लेकिन फिर भी मैमल कहलाते हैं, ठीक है। ये इसके बारे में अच्छे से बताऊंगा आगे। Their skin has hairs as well as sweat and oil gland. आपको पता है कि हम लोगों को पसीना क्यों आता है, क्योंकि हमारे अंदर sweat gland and oil gland है। नाक ऑयली हो जाती है अगर आप सुबह उठो तो। इसको मैं ढंग से समझाऊंगा अच्छे से ह्यूमन बॉडी वाले चैप्टर में। तो हमारे शरीर पर बाल होते हैं, जितने भी मैमल्स होते हैं उनके शरीर पर कहीं ना कहीं बाल पाए जाते हैं, ठीक है।
इनका हृदय चार कक्षीय होता है, their heart is four chambered, two atrium two ventricle, दो अलिंद और दो निलय, ठीक है। अब क्लासिफिकेशन देख लो, मैमलिया का क्लासिफिकेशन तीन भागों में होता है। एक होता है प्रोटोथीरिया, एक होता है मेटोथेरिया और एक होता है यूथेरिया। यूथेरिया मतलब यू, तुम, हम, यू, यू मतलब इन, इंसानों की बात हो रही है यहाँ पे। प्रोटोथेरिया में क्या आता है? प्रोटोथेरिया में अंडे देने वाले स्तनधारी होते हैं, ऐसे मैमल जो अंडे देते हैं, जो अपने बच्चों को जन्म अंडे के रूप में देते हैं। इसमें दो एग्जाम्पल है, प्लेटिपस और एकिडना। एकिडना ये क्या, ये क्या है? ये मैमल है लेकिन ये बच्चों को अंडे देते हैं। पूछ सकता है क्वेश्चन, बच्चों का जन्म अंडे के रूप में देते हैं। फिर मेटोथीरिया में अविकसित बच्चों को जन्म देने वाले जानवर आते हैं, जो आपका कैंगरू हो गया। और यूथेरिया में हम लोग जो पूर्ण रूप से विकसित बच्चों को जन्म देते हैं, माँ नौ महीने पेट में बच्चा रख के जन्म देता है। तो मैमल वर्ग इस तरीके से क्लासीफाई होता है। देखो प्लेटिपस ये रहा, एकिडेना ये रहा, ये पानी में रहते हैं कहीं ना कहीं, ये पानी में जाते हैं, अंडे देते हैं ये लोग, ठीक है, ये दोनों अंडे देते हैं लेकिन मैमल्स हैं ये। अंडे देने के बाद बच्चा जब फूट के अंडे से बाहर निकलता है तो दूध पिलाते हैं ये लोग, ठीक है। और ये है आपके सारे मैमल्स, जितने भी मैमल, वेल भी आपका मैमल है, बहुत सारे देखो ये सारे मैमल के एग्जाम्पल। इवन चमगादड़ भी आपका मैमल है, पक्षी नहीं है, ये मैमल है, स्तनधारी है, ठीक है। तो इसी के साथ अपनी वीडियो हुई है समाप्त। अब आपको कोई डाउट, दिक्कत, परेशानी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मेरी तरफ से आपका living world खत्म हो गया। कोशिश करूंगा कुछ क्वेश्चन सीरीज डाल दूं इस चैप्टर की, ताकि ये चैप्टर अच्छे से कवर ही हो जाए। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो उसको जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिए, अपना kvs डाल दीजिए या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मैं पीडीएफ भिजवाता हूँ, क्योंकि अब मेरा living world के पूरे पूरे पेज खत्म हो गए, तो अब मैं सीधा सीधा पूरा पूरा चैप्टर पीडीएफ का भेज सकता हूँ, तो आप उसमें से पढ़ सकते हो, सिलेबस भी भेज दूंगा, ठीक है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, ज्वाइन अस, हमको ज्वाइन कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय, धन्यवाद, शुक्रिया, शुभ रात्रि।